हेलो civil engineers, मैं हूं Nishant Goswami, director reinforce group. आप सभी civil engineers का एक बार फिर से reinforce के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे हार्दिक स्वागत करता हूं। इंजीनियर्स, आज के सेशन हम लोग pile cap ka bbs कैसे करते हैं, कैसे उसका ड्राइंग देखते हैं, कैसे ड्राइंग पढ़ते हैं और कैसे उसका bbs करते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर देखने वाले हैं। इंजीनियर्स, जैसे कि हमने लास्ट सेशन में दो तीन वीडियो हमारे दो तीन सेशंस में आपने देखा होगा, ब्रिज का प्रोसीजर मैंने बताया था। ब्रिज के जो प्रोसीजर के दरमियान जितने तरह के टेस्ट होते हैं उस पर भी हमने एक सेशन बनाया था। तो आप सभी इंजीनियर्स के रिक्वेस्ट पे मैं pile cap का ड्राइंग का टेकअप करने जा रहा हूँ, ड्राइंग रीड करने जा रहा हूँ, ड्राइंग एनालिसिस करेंगे और उसका bbs करेंगे। bbs करने के लिए कौन कौन से स्टेप्स फॉलो करना है, कैसे किस सीक्वेंस में आपको जाना है, वो आज के सेशन में देखते हैं। आज के सेशन हम स्क्रीन शेयर करेंगे और स्क्रीन शेयर करके आपको ड्राइंग रीड करना बताएंगे और ड्राइंग से रीड करके कैसे हम लोग इम्प्लीमेंट करके bbs निकालते हैं वो आज के सेशन में देखते हैं। तो आशा करता हूं आप हमारे सेशन के लास्ट तक बने रहेंगे। हमारा सेशन ये थोड़ा सा लंबा जरूर होगा लेकिन आप लोगों के लिए यूजफुल होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन pilecap ka bbs। bbs start करने से पहले ड्राइंग रीड करना जरूरी है, ड्राइंग देखना जरूरी है, क्योंकि bbs जो हम लोग करते हैं ड्राइंग स्ट्रक्चर ड्राइंग के हेल्प से ही करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं, स्क्रीन शेयर करते हैं। सबसे पहले आप हमारी स्क्रीन पे देखेंगे, स्क्रीन पे देखेंगे ये आपका नजर आ रहा होगा pile cap, एक साइड का फोटो है, ये इसी को बोलते हैं pile cap. ये आपका pile cap है, this is pile cap, this is pile cap. और इसके नीचे आप जो देख रहे हैं, इसके नीचे आप जो ये देख रहे हैं, इसको बोलते हैं पीसीसी। तो pile cap कभी भी होता है आपके पीसीसी के ऊपर ही इंप्लीमेंट करते हैं। pile cap का जो सरिया होता है, बॉटम मेश और टॉप मेश, वो कभी भी आपका प्लेस होगा तो पीसीसी के ऊपर होगा। तो कैसे यहाँ तक का प्रोसीजर, कैसे आप हमारे लास्ट टू लास्ट ब्रिज के सेशंस देख सकते हैं कि कैसे pile cap तक कैसे पहुंचा जाता है, कैसे प्रोसीजर इन्वॉल्व होता है, pile cap ka bbs कैसे होता है, वो हम लोग आज के सेशन में देख रहे हैं। pile cap जनरली क्या करता है, ये एक जंक्शन पॉइंट होता है आपके पियर्स और आपके पाइल के बीच का। डायरेक्ट लोड आपके पाइल में ना जाए तो लोड आपका जब भी डेक स्लैब पे लगता है, वहां से पियर्स होते हुए लोड, यहाँ से पियर्स होते हुए लोड आपके पाइल में जाता है और पाइल से लोड होते हुए ट्रांसफर होते हुए पाइल के अंदर जाता है। pile cap से लोड ट्रांसफर होते हुए पाइल के अंदर जाएगा और पाइल के नीचे से आपका लोड ट्रांसफर होता है। तो जनरली ये डायरेक्ट लोड पाइल के अंदर इंटर ना करे, इसलिए pile cap बनाया जाता है। pile cap बनाने का मतलब यही होता है कि एक जंक्शन पॉइंट जहाँ पे लोड ट्रांसफर इंटरमीडिएट का काम करे और यहाँ से पाइल के अंदर जाए और पाइल के थ्रू आपका लोड फिर ट्रांसफर होगा। तो जितना ट्रेवल लोड आपका ट्रेवल करता है उतना ज़्यादा अच्छे से आपका लोड एग्जॉस्ट होता है। तो आइए अब ड्राइंग पे मैं ले चलता हूँ आपको। देखिए ये आपका pile cap का bbs साइड का फोटो है। इसमें आप देखोगे ऊपर से ये आपका टॉप मेस है, ये आपका टॉप मेस है। तो टॉप मेस आपके कई सारे ऐसे आपके टॉप मेस लगे हुए हैं और फिर आपका बॉटम मेस में भी ये टॉप मेन बार मैंने बनाया और बॉटम मेन बार भी आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐसे ही प्लेस होगा। और फिर हमारा ऐसे ही आपका Top Distribution Bar और Bottom Distribution Bar होगा। तो इसको अच्छे से देखेंगे। पहले हम लोग ड्राइंग पे चलते हैं। तो ड्राइंग पे स्टार्ट करने से पहले ड्राइंग पे आप देखेंगे एक, उससे पहले मैं आपको एक और फोटो दिखाना चाहूँगा। इस फोटो में आप देखेंगे pile cap का जो bbs है, pile cap का जो bbs होगा वो आपका बॉटम मेश ऐसे होगा, बॉटम मेश ऐसे होगा। और साथ में आप एक चीज देखेंगे यहाँ पे, इसको ध्यान से देखेंगे इस चीज को, यहाँ पे आप देखेंगे बाइंडर्स लगे हुए हैं। बाइंडर्स मतलब ये आपको बाइंडर्स बोलते हैं, ये ना आपका बाइंडर्स है, चारों तरफ से बाइंड किया हुआ है मैश को, ये आपको बाइंड किया हुआ है, इधर से भी लगा हुआ है, इधर से भी लगा हुआ है और इधर से भी लगा हुआ है। तो आप देखिए ऐसे इसको बोलते हैं बाइंडर्स, मतलब बॉटम मेश और टॉप मेश को बाहर से कवरिंग करता है ये, ठीक है, ये बाहर से कवरिंग करता है। अब इसके अंदर आपके, इसके अंदर आपका सरिया, आपका बॉटम मेश टॉप मेश जो भी होगा। तो यहाँ पे ये जो फोटो में आप देख रहे हैं ये बॉटम मेश है। बॉटम मेश मीन्स नीचे का जाल, नीचे का जाल मतलब यहाँ पे बॉटम मेन बार और Bottom Distribution Bar. तो मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे मार्क करके, ये आपका ब्राउन कलर से मैं मार्क कर रहा हूँ, तो ये आपका ब्राउन वाले जो बार हैं ये आपके मेन बार्स हैं। और इसका जो मेन बार जो लगता है pile cap में, जो मेन बार होता है वो shorter Span के अलोंग लगता है। और जो ये ग्रीन वाला लग रहा है आपका ग्रीन बार जो दिख रहा है आपके यहाँ पे, ये ग्रीन कलर का जो बार दिख रहे हैं आपको, ये हमारा डिस्ट्रीब्यूशन बार है, ये आपका डिस्ट्रीब्यूशन बार है।
तो ये तो आपका बॉटम मेश की बात हुई, ऐसे ही आपका टॉप में भी लगेगा। तो ये सब का हम लोग bbs करेंगे। आपको पहले ड्राइंग देखना बताऊंगा और फिर ड्राइंग से कैसे हम लोग इम्प्लीमेंट करके bbs निकालते हैं वो देखेंगे आज के सेशन में। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं, ड्राइंग पे चलते हैं। एक प्रोजेक्ट के ड्राइंग्स मैं आपके सामने खोलूंगा। ये जो प्रोजेक्ट है ये आपका डीएमआरसी प्रोजेक्ट है, दिल्ली मेट्रो रेलवे कॉरपोरेशन का प्रोजेक्ट है। आपको मैं थोड़ा सा इसको प्रोजेक्ट का इंट्रोडक्शंस भी दे दूं मैं। ये DMRC project Anand Vihar railway station के पास दिल्ली में आपका फुट ओवर ब्रिज था। तो फुट ओवर ब्रिज का आपका फुट ओवर ब्रिज बनेगा तो वहाँ पे भी पाइल का फाउंडेशन यूज होगा, और pile foundation यूज होगा तो ऑब्वियसली pile CAP भी होगा। तो उसका pile CAP का bbs हम लोग करेंगे। तो फुट ओवर ब्रिज का pile CAP का bbs करेंगे। वैसे हमारा pile foundation, pile CAP आपके बिल्डिंग में भी यूज होता है, रिवर ब्रिज में वेल फाउंडेशन यूज होता है, आपका फ्लाईओवर है या आपका रोड ब्रिज है तो वहाँ पे pile foundation यूज होना है। तो जहाँ पे pile foundation यूज होगा वहाँ पे pile CAP तो रहेगा ही रहेगा। और आपको पता है कि pile foundation कहाँ यूज होता है, जहाँ पे सॉइल बियरिंग कैपेसिटी बहुत वीक होता है वहाँ पे pile foundation यूज होता है, और जहाँ पे pile foundation यूज होगा वहाँ पे pile CAP मैंडेटरी है, रहेगा ही रहेगा। तो pile cap डिफरेंट, अ, शेप्स के हो सकते हैं, रेक्टेंगुलर हो सकता है, अ, स्क्वायर हो सकता है, ट्रेपेजोइडल हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आप प्रोजेक्ट में देख रहे हैं ये प्रोजेक्शन है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये प्रोजेक्शन है, ये आपका पाइल है, ये पूरा पाइल का फोटो है, और इसी के जस्ट ऊपर यहाँ पे इस पोर्शन पे pile CAP लगना है, इस पोर्शन पे pile CAP लगना है। तो यहाँ पे इसको समझने के लिए हम लोग पहले यहाँ पे चलते हैं। ये आपका टॉप, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है आप पढ़ सकते हैं, plan showing dimension and reinforcement detail of pile cap. यहाँ पे जो आपका प्लान है, ये जो प्लान दिख रहा है ये pile CAP का टॉप व्यू है। This is the pile cap top view, इसको टॉप व्यू बोलेंगे। और यहाँ पे आप देखेंगे क्या है, सेक्शन ए ए लिखा है, और फिर इधर देखें सेक्शन बी बी, मतलब ये टॉप व्यू है। अगर कोई बंदा इधर से देखता है, इस साइड से देखता है, अगर कोई इधर से देखेगा, that is, अगर इधर से कोई देखता है इस सेक्शन को, तो ये सेक्शन ए ए है। आप यहाँ पे देखें क्या लिखा है, ए ए, डायरेक्शन देखो ऐसे है, मतलब आपका डायरेक्शन है एक्स एक्सिस, मतलब इधर से अगर कोई देखता है तो आपको पहला पोर्शन क्या दिखेगा, आपका पहला पोर्शन आप देखेंगे यहाँ पे, this is given already A A section, यहाँ पे ए ए सेक्शन मतलब आपका पहला पोर्शन जो दिखेगा 1800 दिखेगा और ये 1800 है। तो कोई आपका एक्स एक्स के अलोंग देखेगा, इधर से देख रहा है तो उसको क्या दिखेगा, पहले 1800 का पोर्शन दिखेगा। तो सेक्शन ए ए जो है वो आप देख सकते हैं यहाँ पे सेक्शन ए ए यहाँ पे बना हुआ है। सेक्शन ए ए यहाँ पे मार्क करके मैं दिखाऊं, this is section A A. यहाँ पे आपका जो नीचे जो है ये पीसीसी है, ये अगर आप देख रहे हैं ये आपका पीसीसी है और पीसीसी के जस्ट ऊपर pile cap की जो डेप्थ दी हुई है, यहाँ पे आप डेप्थ देख सकते हैं, pile cap की जो डेप्थ है वो 1500 दिया हुआ है, मतलब depth of the pile cap 1500 है। लेकिन अब आप pile cap जो ए ए डायरेक्शन में आप देख रहे हो, तो ए ए डायरेक्शन में आप अगर देखते हो तो आप यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है, यहाँ से यहाँ तक का 1800 एम एम मतलब 1.8 मीटर। तो ये एक्स एक्स डायरेक्शन मतलब ए ए सेक्शन है कि अगर इस पाइल को, अगर इस पाइल को आप, अगर इस pile cap को आप एक्स एक्स डायरेक्शन में देखते हो, मतलब इधर से देखते हो इस pile cap को, तो ये आपको ऐसा दिखेगा, इस डायरेक्शन में दिखेगा, 1800 दिख रहा है और नीचे से ये जो दिख रहा है ये आपका pile cap, sorry pile foundation हज़ार एम एम डाया पाइल दिख रहा है यहाँ पे, और ये 1800 M M breadth of the pile और ये आपका 1500 डेप्थ ऑफ द पाइल और नीचे पीसीसी लेवलिंग कोर्स दिया हुआ है। अब चलते हैं हम लोग ए ए सेक्शन तो देख लिए, ए ए सेक्शन समझ में आ गया। अब यहाँ पे आप देखेंगे थोड़ा बी बी सेक्शन, अगर कोई इधर से देखता है, इधर से इस पाइल को देखता है इस डायरेक्शन में, तो आपका देखें यहाँ पे बी है और इधर है बी, तो बी बी सेक्शन में पहले क्या दिखेगा, तो ऑब्वियसली इधर से कोई देख रहा है तो आपको क्या दिखेगा, इधर से कोई देख रहा है तो ये आपका 4400 वाला पोर्शन दिखेगा पहले, 4400 वाला पोर्शन अगर इधर से कोई देखता है, इस साइड से देखता है तो अपोजिट साइड से, मतलब इधर से, इसको हम लोग वाई एक्सिस भी बोल सकते हैं। तो इधर से अगर कोई देखता है तो आपको 4400 दिखेगा। तो वही आप देखो यहाँ पे सेक्शन जो है, ये सेक्शन बी बी जो है ये आपका इधर से है, तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे जो 4400 ये जो दिख रहा है यहाँ पे, वही पोर्शन आपका यहाँ पे भी दिया हुआ है 4400। तो यहाँ पे दो पाइल दिखा रहा है, उधर सिंगल पाइल दिखा रहा है। तो ये दो पाइल कैसे दिखा रहा है, ये दो पाइल कैसे दिखा रहा है, तो एक पाइल आप देखो यहाँ पे एक पाइल दिख रहा है और एक पाइल आपका यहाँ दिख रहा है, यही दो पाइल यहाँ पे है। तो इधर से कोई देखेगा तो दो पाइल भी दिखेगा, उसका प्रोजेक्शन दिखेगा। इधर से कोई देखेगा तो, अगर कोई इधर से देखता है इस साइड से तो ये दो पाइल दिखेगा, ये पाइल और ये पाइल, वहीं ये दिख रहा है, ये दिख रहा है, और ये 4400, 4400 मतलब ये जो आप देख रहे हो 4400 वाला पोर्शन, तो वो दिखेगा आपका, ये यहाँ से यहाँ तक 4400 है, जो कि यहाँ पे दिया भी है 4400। और डेप्थ ऑफ द पाइल आपका इधर से देखो चाहे इधर से देखो, डेप्थ तो कॉमन है, तो डेप्थ आपका यहाँ पे भी 1500 है। तो ये तो मैंने देख आपको देखना बताया, pile cap का सेक्शन देखना बताया कि अगर कोई एक्स एक्स एक्सिस से देखता है, मतलब एक्स एक्स एक्सिस मतलब ये हुआ कि इसको अगर बीच से काट देते हैं तो ये ए ए सेक्शन कैसा दिखेगा, तो ये मैंने आपको अभी जस्ट बताया, ये ए ए सेक्शन ऐसा दिखेगा। तो इधर से अगर आपको देखता है कोई बंदा इधर से देखता है तो सिर्फ एक ही पाइल दिखेगा, इसलिए आप देखोगे सेक्शन ए ए में आपका एक ही पाइल दिख रहा है, यहाँ पे आप देखोगे एक ही पाइल दिख रहा है और 1800 ब्रेथ दिख रहा है। और वहीं अगर कोई इधर से देखता है बीबी सेक्शन, तो ये आप देखो बीबी सेक्शन यहाँ पे आपका दिया हुआ है बी और बी, तो बीबी सेक्शन के मतलब या आपका 4400 पोर्शन यहाँ पे ये दिखेगा, जो कि आपका ये दिख रहा है, यहाँ पे प्रोजेक्शन दिया हुआ है 4400, मतलब ये pile cap का पोर्शन 4400 दिखेगा। और दो पाइल दिखे, एक पाइल यहाँ है, एक पाइल यहाँ है, तो वहीं आपका एक पाइल ये दिख रहा है, एक पाइल ये दिख रहा है, तो ये सेक्शन बी भी है। तो आप दोनों सेक्शन दिया रहता है आपका, आप या तो ए ए सेक्शन भी देख सकते हैं, बी बी सेक्शन देख सकते हैं। कभी-कभी स्ट्रक्चर ड्राइंग में सिर्फ एक ही सेक्शन दिखाता है, और लेकिन इस प्रोजेक्ट में हमारा दोनों सेक्शन दिया है। तो ये हमने सेक्शन देखना बताया कि आपका pile cap का सेक्शन क्या होता है। pile cap का जो डायमेंशन है मैं आपको बता दूं फिर से, pile cap का जो डायमेंशन है, आपका जो लेंथ है pile cap का वो है 4400 और जो ब्रेथ है pile cap का वो है एटी एट, सॉरी, 1800। तो 1800 इज द ब्रेथ और length of the pile cap is 4400, मतलब 4.4 मीटर आपका लंबाई है और 1.8 मीटर आपकी चौड़ाई है pile cap की। अब चलते हैं, आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे कई सारे नंबर दिए हैं, ये नंबर्स बार मार्किंग होता है, इसको बोलते हैं 4 2 6 दिया हुआ, इधर 3 1 5, ये क्या है 4 2 6 3 1 5, ऐसे देखने पे तो एकदम कंफ्यूजन सा लग रहा है। और यहाँ पे देखो ये प्रोजेक्शंस जो यहाँ पे आप देख रहे हैं, थोड़ा सा मैं आपको शो करके बताता हूँ। ये पोर्शन देखेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे पाइल जो 1800 है, 1800 यहाँ से यहाँ तक है, जो आपका 4400 है आपका यहाँ से यहाँ तक। ये जो आउटर आउटर देख रहे हैं ना आप, ये पीसीसी है, ये आपका 75 mm का प्रोजेक्शन पे, मतलब इधर 75 पीसीसी है, ये आपका पीसीसी है, इधर पीसीसी है, फिर इधर पीसीसी है, इधर पीसीसी है, ठीक है, वैसे इधर पीसीसी है, इधर पीसीसी है और इधर पीसीसी है। तो ये पीसीसी का प्रोजेक्शन है। अब मैं बात करता हूँ बार मार्किंग का। यहाँ पे आप देखेंगे, गौर करेंगे, ये 4 2 6 3 1 5 ये आखिर है क्या? तो इसको बोलते हैं बार मार्किंग। बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स में क्या होते हैं, बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स में क्या होगा कि आपको बार मार्किंग शो कर दिया, 4 2 6 कोड दे दिया, 4 2 6 3 1 और 5। अब आपको ये कैसे पता चलेगा? अब यहाँ पे क्यों डायरेक्ट भी लिख सकता था कि ये बार कितना डायामीटर का है, ये वाला बार कितने डायमीटर का है, तो ये ना लिख के आपको 4 2 6 3 1 5 ऐसे शो कर दिया। तो ये चीज समझने के लिए पहले हम लोग शेड्यूल में चलते हैं, फिर एक बार यहाँ पे आएंगे। तो reinforcement शेड्यूल में चलते हैं। आप देखो यहाँ पे क्या है, एक बी है, दो बी है, तीन बी है, चार बी है, पाँच बी है, छः बी है। तो reinforcement शेड्यूल में देखते हैं कि 1 2 3 4 5 6 है क्या आखिर। तो reinforcement शेड्यूल में चलते हैं, इस प्रोजेक्ट के reinforcement शेड्यूल। यस, आप देखिए यहाँ पे ये हमारा क्या है, reinforcement schedule of pile cap, ठीक है। बार मार्किंग, इसको बोलते हैं बार मार्किंग, ये हमारा है बार मार्किंग। और फिर आपका डाया दिया हुआ है, स्पेसिंग दिया हुआ है कि बार का स्पेसिंग सेंटर टू सेंटर, और शेप भी बता दिया है इस प्रोजेक्ट में कि शेप कैसा होगा। किसी किसी में शेप नहीं बताता है, तो शेप अपने आप आपको पता होना चाहिए pile cap में reinforcement का शेप कैसा होगा, एल एल में ही जाता है, फुटिंग की तरह ही होता है, तो लेकिन यहाँ पे शेप भी बता रहा है। तो अब देखो मैं क्या बोला कि 1 से लेके 6 तक, वहां पे दिया हुआ 1 टू 6, तो हमें 1 टू 6 देखना है। एक नंबर जो बार है वो आपको देखो यहाँ पे क्या दिखा रहा है, शेप दिखा रहा है ऐसे, मतलब ये इतना तो क्लियर है कि ये ऊपर की तरफ एल है तो ये जरूर बॉटम मेश होगा, बॉटम मेश होगा। और फिर यहाँ पे देखो ये भी 2 नंबर भी ऊपर की तरफ एल है तो ये बॉटम मेश ही होगा। लेकिन अभी हमको पता नहीं है कि ये बॉटम मेश, देखिए फुटिंग का bbs और pile cap का bbs सेम होता है। फुटिंग का bbs, थोड़ा सा मैं समझाऊं आपको, यहाँ पे लिख के समझाता हूं, footing BBS and pile cap का bbs, लगभग सेम ही होता है, उसमें भी डबल मेश यूज होता है और pile cap में भी डबल मेश यूज होता है। तो देखो डबल मेश मतलब क्या होता है, डबल, डबल मेश का मतलब क्या होता है कि वहां पे उस जगह पे डबल मेश मतलब डबल मेश, एक टॉप मेश होगा, टॉप मेश लिख दिया यहाँ पे, और फिर नीचे बॉटम मेश लिख दिया। अब टॉप मेश मतलब वहां पे आपका क्या होगा, top main bar, top distribution bar. यहाँ पे top mesh means top main bar मतलब क्या, ऊपर का टॉप मेश मीन्स क्या, ऊपर का मेन बार और ऊपर का डिस्ट्रीब्यूशन बार। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे टॉप, Top main bar और top distribution bar, top distribution bar, ठीक है। अब बॉटम में मैं लिखना, अब बॉटम में से तो बॉटम में आपका बॉटम मेन बार और Bottom Distribution बार, चार तरह के बार आपके यूज होंगे। मैस मतलब जाल, दो जाल, एक ऊपर जाल उसको टॉप मैस बोलते हैं और नीचे वाले जाल को बॉटम मैस बोलते हैं। तो यहाँ पे pile cap ka bbs हम लोग कर रहे हैं जो कि बिल्कुल फुटिंग की bbs की तरह होता है। जो फुटिंग का अगर डबल मैस फुटिंग है तो उसी की तरह ये भी होता है। तो ये जो टॉप मैस है यानी कि top main bar, top distribution bar, और बॉटम मैस मतलब bottom main bar, bottom distribution bar. तो इतना तो मैं कंफर्म हो गया। और आप सभी लोगों को मैं बताना चाहूंगा कि मेन बार जो होता है वो आपका डायामीटर हमेशा, आपका डायामीटर जो होगा मेन बार का वो डिस्ट्रीब्यूशन बार से ज्यादा होगा या इक्वल होगा। तो यहाँ पे पहले इतना हम लोग कंफर्म कर लें कि यहाँ पे जो ये चीज दिया हुआ है ये आपका बॉटम में से, इतना तो हमें कंफर्म है कि ये नीचे से ऊपर एल जा रहा है तो ये बॉटम जाल में ही ये बार लगेगा। अब हमें ये पता करना है, अब ये नीचे की तरफ जा रहा है, ऊपर से नीचे की तरफ जा रहा है, तो ये आपका जो होगा टॉप मैस का बार होगा, ये जो है टॉप मैस का बार होगा बिल्कुल, ठीक है। तो इतना मैं यहाँ पे लिख सकता हूं कि ये हमारा टॉप मैस है और ये हमारा ऊपर वाला बॉटम मैस है। ये reinforcement शेड्यूल समझा रहा हूं, कोडिंग समझा रहा हूं। तो बॉटम मेश में अब देखिए मैंने क्या बोला, बॉटम मेश में अब क्या है, बॉटम मेन बार भी होता है, यहाँ पे देखो बॉटम मेन बार भी है, Bottom Distribution बार है। तो ये बॉटम मेश है, तो इसमें अब ये वाला मेन बार है या ये वाला मेन बार है वो देखना है। तो इसके डायमीटर से हमें पता चल जा रहा है कि जिसका डायमीटर ज्यादा होगा that is ये आपका मेन बार होगा। ये आपका जो दो नंबर है ये कंफर्म हो गया कि ये आपका बॉटम मेन बार है, क्योंकि ये क्या है आपका नीचे से ऊपर की तरफ एल जा रहा है, यानी कि ये नीचे ही लगेगा, और ये दोनों में दो ही शेप है ऐसा जो नीचे से ऊपर की तरफ एल जा रहा है, एक ये है एक नंबर, एक दो नंबर, और दो एक नंबर का जो डाया है वो सोलह नंबर है और दो नंबर का जो डाया वो बीस एम एम है, और सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग हमेशा मेन बार का ज़्यादा होता है as compare to distribution bar. तो ये आपका बॉटम मेन बार हो गया, और ये जो है आपका एक नंबर जो है ये आपका बॉटम डिस्ट्रीब्यूशन बार हो गया। ये क्लियर हो गया। तो एक नंबर याद रखिए, एक नंबर जो हमारा बार है that is bottom distribution bar, और दो नंबर बार जो है वो हमारा बॉटम मेन बार है। मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, एक नंबर जो बार है ये हमारा बॉटम डिस्ट्रीब्यूशन बार है और दो नंबर जो बार है ये हमारा बॉटम मेन बार है। ठीक है, अब आते हैं हम लोग नीचे तीन और चार पे। तो तीन और चार जो है इसको रब कर देते हैं। अब ये तीन चार पे आप देखेंगे, मैं बात कर रहा हूँ ये तीन और चार वाले पे, ठीक है। तो यहाँ पे अब ऊपर वाला मैस मतलब ये टॉप मैस है, इसलिए नीचे की तरफ एल गया है ये। फिर इसका हम लोग डाया से पता चल जाएगा कि अब हमारा टॉप मैस में टॉप मेन बार और Top Distribution Bars होता है, और जो टॉप मेन बार होता है उसका डाया ज़्यादा होगा। तो अगेन आप लिख सकते हो ये चार नंबर है जो कि आपका चार नंबर जो है ये आपका टॉप मेन बार हो गया, और तीन नंबर जो है ये आपका टॉप डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, Top Distribution Bars. तो एक दो तीन चार हमारा हो गया। तो एक नंबर जो है वो बॉटम डिस्ट्रीब्यूशन है, ये मैंने शेड्यूल से भी बता दिया कैसे पहचानते हैं। तो अब हम लोग प्रूफ करेंगे ड्राइंग पे भी जाके, ड्राइंग पे भी जाके अब हम लोग देखेंगे कि एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार क्या है, कैसे है। यहाँ से तो हमें पता चल गया कि कौन हमारा ज़्यादा डाया वाला मेन बार है, कम डाया वाला डिस्ट्रीब्यूशन बार है। और शेप से हमें पता चल जा रहा है, शेप से हमें पता चल जा रहा है कि बॉटम मैस कौन है और टॉप मैस कौन है। लेकिन अगर शेप नहीं दिया होगा तो हम लोग कैसे पहचानेंगे, तो हमें प्लान से देखना होता है। तो आइए प्लान पे चलते हैं हम लोग। और ये मैंने यहाँ पे लिखा हुआ था इसलिए मैं यहाँ पे लाया। तो देखो यहाँ पे समझिएगा, ये हमारा लेंथ ब्रेथ में बना दूँ आपको, पहले लेंथ ब्रेथ शो कर देता हूँ कि ये आपका pile cap है, ये आपका pile cap है, ठीक है। अब pile cap है तो इसमें सबसे पहले एक नंबर देखते हैं, दो नंबर, फिर तीन, फिर चार। तो एक नंबर देखिए कहाँ पे पॉइंट है, एक नंबर आप देखोगे यहाँ पे पॉइंट है, तो इसको थोड़ा सा मैं जूम करूंगा, जूम करके पता चलेगा आपको। हाँ, तो देखिए यहाँ पे क्या दिखा रहा है, एक नंबर, मतलब जो आपका लॉन्गर बार है, अगर आप देखेंगे इसका कहने का मतलब ये ऐसे बार जा रहा है हमारा, फिर एक इधर शो कर दिया बार, ठीक है, वैसे ऐसे कई सारे बार ऐसे जाएंगे ऐसे, ठीक है। तो ये आपका एक नंबर यहाँ पे शो कर रहा है, इस तरह से पकड़ के यहाँ से यहाँ तक पकड़ के दिखा रहा है, शो कर रहा है, this is एक नंबर, मतलब एक नंबर। अब मैं आपको बता दूं pile cap में जो bbs जो सरिया हम लोग लगाते हैं तो मेन बार हमेशा shorter Span, अगर, अगर आपका ये pile cap है तो ये इधर की तरफ जो सरिया डलेगा shorter Span के तरफ, चाहे वो टॉप हो या बॉटम हो, वो मेन होगा। और जो लॉन्गर Span के अलोंग डलेगा टॉप डिस्ट्रीब्यूशन या बॉटम डिस्ट्रीब्यूशन, वो डिस्ट्रीब्यूशन बार होगा लॉन्गर Span के, जस्ट लाइक फुटिंग की तरह। लॉन्गर Span के अलोंग जो डलेगा बार वो डिस्ट्रीब्यूशन होगा, shorter Span के अलोंग जो डलेगा पैरेलली में वो मेन बार होगा। तो ये देखो ये चौवालीस सौ के डायरेक्शन में लग रहा है, ये आपको चौवालीस सौ है, फोर्टी फोर हंड्रेड है, तो इसके डायरेक्शन में लग रहा है, यानी कि ये डिस्ट्रीब्यूशन बार है एक नंबर। तो एक नंबर जो है ये टॉप डिस्ट्रीब्यूशन है, और तीन नंबर है ये भी डिस्ट्रीब्यूशन है, इसलिए यहाँ पे शो कर रहा है थ्री, ये यहाँ पे देख, देखो यहाँ पे दिख रहा है थ्री। तो एक और तीन हमारा क्लियर हो गया, क्योंकि अब नीचे से बार आ रहा है, नीचे का अगर आपका ऐसे, ये आपका ऐसे है और ऊपर से ऐसे है, तो कोई ऊपर का प्रोजेक्शन देखेगा तो एक और तीन एक ही लाइन पे लगेगा ना, एक और तीन एक ही लाइन, क्योंकि centre to centre spacing same ही है, 125 125, इसलिए एक और तीन एक जगह लैप हो रहा है। तो ये वाला बार जो है टॉप डिस्ट्रीब्यूशन और बॉटम डिस्ट्रीब्यूशन, तो बॉटम डिस्ट्रीब्यूशन जो है, बॉटम डिस्ट्रीब्यूशन बार ये आपका एक नंबर है। टॉप डिस्ट्रीब्यूशन जो है, टॉप डिस्ट्रीब्यूशन बार ये आपका तीन नंबर है। तो एक और तीन क्लियर हो गया। अब आते हैं चार और दो पे।
तो चार और दो, अब यहाँ पे देखेंगे चार और दो को देखेंगे तो यहाँ पे आप देखो, गौर करो ये चार और दो कैसा है। तो यहाँ पे ये बार ऐसे लग रहा है, ये ऐसे लगेंगे बार, ठीक है, ये ऐसे लगेंगे। तो हम प्लान के थ्रू, कोडिंग के थ्रू भी हम लोग देखें, reinforcement शेड्यूल के थ्रू भी देख लिए तो पता चल जा रहा है कि हमारा क्या है। तो ये ऐसे बार आपके लगेंगे, मतलब ये आपका जाके नीचे ऐसे जाएगा, ये आपका नीचे जाएगा ऐसे, ये आपका ऐसे नीचे जाएगा, ठीक है, एल उसका, उसका एल ऐसे जाएगा एल, और नीचे से भी आपका shorter Span है, तो ऊपर वाला मैंने टॉप मेन बार बनाया और shorter Span के अलोंग आपका बॉटम मेन बार भी मैं बना देता हूँ ऐसे, बॉटम मेन बार भी होगा, ये बॉटम मेन बार हो गया, ठीक है, ये आपका बॉटम मेन बार हो गया। तो ये इस तरह से पूरा करके नहीं दिखाया, बस ऊपर ऊपर आपका दिखाया। मैं थोड़ा सा समझाने के लिए ऐसे बना देता हूँ कि आप लोगों को क्लियर हो जाए। तो ये आपका ऐसे। तो अब इसमें क्या है कि इसका ब्लू वाला और नीचे वाला, तो ये जो ब्लू वाला है इसको मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, ब्लू वाले बार को मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे, इस वाले बार को मैं इधर लिख देता हूँ टॉप मेन बार। और टॉप मेन बार मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ऊपर से है मेन बार, और इसी के जस्ट नीचे आप देखोगे स्पेसिंग सेम होने की वजह से इसका इसका स्पेसिंग तो सेम एक जस्ट उसके नीचे लगेगा। तो ये पिंक वाला जो है ये आपका बॉटम मेन बार लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे दो और चार, तो टॉप मेन बार जो है ये आपका ऑब्वियसली आपका यहाँ पे देखो टॉप मेन बार आपका और bottom main bar, bottom main bar आपका ऐसे जाएगा, और टॉप मेन बार का शेप जो होगा वो आपका ऊपर से आएगा, ऐसे आएगा। तो ये जो है चार दो छः, तो अब इससे हमारा reinforcement शेड्यूल में अगर आप जाओगे देखोगे, यहाँ पे reinforcement शेड्यूल में जाओ तो यहाँ पे पता चल जाएगा आपको। यहाँ पे देखो कि चार और छः की बात हो रही है, तो फोर और सिक्स, फोर और सिक्स हमारा, तो ये आपका ऑब्वियसली यहाँ पे ये टॉप मेन बार हो गया, और सिक्स टू और फोर, सॉरी टू और फोर, तो ये आपका बॉटम मेन बार हो गया और फोर आपका टॉप मेन बार हो गया। तो हम लोग क्लियर हैं, क्वाइट क्लियर हैं कि शेड्यूल से देख के भी पता चल जा रहा है और प्लान से भी देख के पता चल जा रहा है। अब मैं बताऊं आपको थोड़ा सा सेक्शन से भी आपको प्रूफ कर दूं। जैसे ये pile cap है तो सेक्शन से भी मैं बताना चाहूँगा, सेक्शन से भी हम लोग पहचान सकते हैं। जैसे ये आपका pile cap है, ठीक है। अब pile cap है तो ये आपका ऐसे प्रोजेक्शन लेके मैं बनाता हूँ, ठीक है। ये ऐसे प्रोजेक्शन मैं थोड़ा सा समझाने के लिए बना रहा हूँ। तो आप देखो यहाँ पे दिया हुआ है ना 4400, ये वाला पोर्शन जो है आपका दिया हुआ है, दिस इज 4400, मतलब यहाँ से यहाँ तक 4400 है, 4400 एम एम मतलब लॉन्गर Span. और pile cap का जो डेप्थ है वो है 1500, ये pile cap का डेप्थ है 1500। और जो आपकी चौड़ाई है, जो कि मुझे इतना बड़ा नहीं बनाना था, थोड़ा सा छोटा बना देते हैं तो क्लियर होगा। ये ड्राइंग देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ड्राइंग जब तक नहीं समझ में आएगा आप bbs नहीं कर सकते हो। तो ये कुछ यूं है, ठीक है, ये ऐसे, तो 4400 तो ये हो गया। और shorter Span हमारा एटीन, 1800 जो है, 1800 का जो हमारा डायमेंशन दिया हुआ है वो 1800 ये है, 1800 एम एम जो कि ब्रेथ है। तो मैंने क्या बताया कि pile cap के लॉन्गर Span में जो लॉन्गर Span होगा वहाँ पे आपका क्या लगता है, डिस्ट्रीब्यूशन बार है। और यहाँ पे देखो 4 नंबर, तो 4 नंबर जो शो कर रहा है वो top main bar, this is, अगर आप यहाँ पे जूम करके देखेंगे तो ये 4 नंबर दिखा रहा है टॉप, अ, मेन बार, और जस्ट 3 नंबर लिखा दिखा रहा है डिस्ट्रीब्यूशन बार। मतलब ये जो है आपका गोल गोल सा, ये आपका 4 नंबर दिखा रहा है, और ये इसके जस्ट मेन बार के जस्ट नीचे Top Distribution Bar 3 नंबर, मतलब 4 नंबर Top Main Bar, 3 number Top Distribution Bar. वैसे ही आप नीचे देखो, अगर नीचे आप देखते हैं यहाँ पे बॉटम मेश में देखते हैं तो 1 नंबर है। अब यहाँ पे देखो ये गोल सा आपका डायमीटर दिखा रहा है ये चीज यहाँ पे, और इधर से ये यहाँ पे कई सारे आपके यूज हुए रहेंगे। तो ये 2 नंबर 1 नंबर, मतलब ये आपका एक नंबर 2 नंबर है आपका टॉप बॉटम मेन बार, एक नंबर बॉटम डिस्ट्रीब्यूशन बार और चार नंबर Top Main बार और तीन नंबर Top Distribution बार। तो ये चीज़ याद रखिएगा, आपका चार नंबर जो है वो आपका Top Main बार है और तीन नंबर Top Distribution बार, दो नंबर Top Main बार और ये। तो अब आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे डायामीटर आप देख लो, जो कि अब हम लोग bbs करेंगे। एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर। तो दो नंबर जो कि टॉप बॉटम मेन बार है, बीस एम एम का है, डेढ़ सौ M M centre to centre, ठीक है। और जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो बॉटम डिस्ट्रीब्यूशन सोलह एम एम एक सौ पच्चीस, तीन, तीन नंबर जो कि टॉप डिस्ट्रीब्यूशन है सोलह एम एम एक सौ पच्चीस और चार नंबर जो ट्वेंटी एम एम का है Top Main बार एक सौ पचास सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग। तो अब हम चलते हैं bbs करने। तो bbs करने के लिए मैंने एक बना रखा है, तो यहाँ पे आप देखेंगे, ऐसे समझेंगे हम लोग bbs कैसे करते हैं। तो इस चीज़ को समझेंगे कि मैंने क्या बनाया। ये जो रेड कलर का है, ये रेड बार जो है, इसको हम लोग बोलते हैं बाइंडर। ये आपका क्या है, binder, this is called binder. मैं यहाँ पे मार्क कर देता हूँ binder along shorter span, shorter span. ये shorter Span ये जो है ना आपका pile cap का मैंने एक क्रॉस सेक्शन बनाया है जो कि फोर्टी फोर हंड्रेड, फोर्टी फोर हंड्रेड का लेंथ है और जो डेप्थ है वो पंद्रह सौ एम एम का है और जो ब्रेथ है अठारह सौ एम एम का है। तो ये बाइंडर क्या है कि आपके जो pile cap होते हैं ना उसके वॉल पे लगता है चारों तरफ से। तो बाइंडर इसलिए लगाते हैं ताकि अंदर के मैस को हम लोग सेफ रखें, उसको बाहर से आपको कवर करने के लिए। तो ये बाइंडर जितने भी रेड कलर का दिख रहा है ना, रेड कलर का जो बाइंडर आपको दिख रहा है ये शेप में ऐसे, इसको बोलते हैं, ये है आपका बाइंडर। ये इसलिए लगाते हैं ताकि अंदर के टॉप मेस बॉटम मेस को सेफ किया जा सके। और फिर आप इधर देखेंगे, ये इस साइड भी है और उस साइड भी है आपका। इसको मान लो फर्स्ट फेस और उसको मान लो सेकंड फेस, अपोजिट फेस। तो इधर भी है रेड कलर। अब आते हैं ग्रीन कलर, ग्रीन कलर पे आते हैं। तो ये जो है ये भी आपके इसको, इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं बाइंडर्स। इसका बाइंडर अलोंग्स लॉन्गर Span, मतलब लॉन्गर Span के तरफ है ये।
ग्रीन कलर का आप देखो यहाँ पे, तो ये इसलिए लगाते हैं ताकि चारों तरफ से आपका कवर किया जा सके मैस को। तो इसका भी आपका इधर भी दिया है, उधर भी दिया है। रेड वाला जो बाइंडर आपके वॉल पे लगे, इधर भी दिया उधर भी दिया, बीच में मैस लगेगा। तो बाइंडर का भी आपका डाया दिया हुआ है। आप यहाँ पे देखेंगे तो ड्राइंग में मैं आपको ले चलता हूँ, ड्राइंग में दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे आप देखो जो shorter Span है, जो कि shorter Span के तरफ छः नंबर दिखा रहा है, चार और दो तो आपका top main bar distribution bar, top main bar और Top Distribution Bar है आपका। चार और दो जो है आपका टॉप मेन बार और आपका बॉटम मेन बार। और इधर आप देखेंगे जो तीन और एक है top distribution bar, bottom distribution bar, और छः है बाइंडर दिखा रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे बाइंडर का प्रोजेक्शन यहाँ पे ऐसे दिखा रहा है, चार इधर से बाइंड किया हुआ है, ये इधर से बाइंड किया हुआ है, ठीक है। तो छः नंबर इधर भी आपका देखोगे, इधर लॉन्गर Span में जो दिखा रहा है वो पाँच नंबर दिखा रहा है, ये पाँच नंबर, ये भी आपका। तो ये जो बाइंडर है ये ऐसे है, ये ऐसे है, और जो पाँच नंबर है वो आपका अंदर की तरफ गया है और ये ऐसे चला गया है, ठीक है, कुछ ऐसे आके ऐसे जाएगा। तो ये चारों तरफ से बाइंडर इसलिए करते हैं, इसके लिए मैंने फ़ोटो भी बना रखा है, आप देखेंगे इधर तो ये यहाँ पे फ़ोटो है। ये जो है रेड वन, ये रेड वन और फिर इधर ग्रीन वन। तो ये बाइंडर इसलिए बनाया गया है ताकि कवर अप कर किया जा सके। और ये जो मैंने प्रोजेक्शन बनाया है यहाँ पे, ग्री, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये ब्लैक कलर का आप जो देख रहे हैं ये पोर्शन, ये है आपका टॉप मेन बार, ठीक है। और जो पिंक कलर का आप देख रहे हो यहाँ पे, ये पिंक कलर का इधर मैं डालूं, ये है आपका बॉटम मेन बार, ठीक है। जो टॉप मेन बार था वो क्या डाया का था, तो ये नंबर क्या था, लेकिन आपका डाया जो था वो था ट्वेंटी एम एम और स्पेसिंग जो था वो था वन फिफ्टी एम एम mm centre to centre. और बॉटम मेन बार भी सेम यही था, 20 एम एम डाया, और स्पेसिंग जो था वो 150 M M centre to centre, यही था। इसका bbs भी अभी हम लोग करेंगे, ठीक है। तो top main bar, bottom main bar आपको समझ में आया क्या है। अब ये है Top Distribution Bars जो मैं ब्लू कलर का बनाया हूं यहाँ पे, ये ब्लू कलर का, this is top distribution bar, top distribution bar जो कि ये दिया हुआ है 16 एम एम का डाया और 125 एम एम सेंटर टू सेंटर। और जो इसी के जस्ट नीचे है, इसी के जस्ट जो नीचे होगा वो है bottom distribution bar, bottom distribution bar 16 mm at the rate 125 centre to centre, ठीक है। और जो बाइंडर दिया हुआ है, जो कि ये बाइंडर्स है, ये भी आपके ड्राइंग्स में दिया है, मैं डायरेक्ट यहाँ पर लिख देता हूँ इसका डाया, ये दिया है 20 mm at the rate 150 mm, 150 mm centre to centre, centre to centre. और जो ग्रीन की तरफ, इधर साइड की तरफ जो बाइंडर लॉन्गर Span के अलोंग वॉल पे दिया है, ये ग्रीन वन, वो दिया है 16 mm at the rate 125 mm centre to, नहीं स्पेसिंग आपका सेम ही है, 150 mm सेंटर टू सेंटर, ये आपके ड्राइंग में दिया हुआ है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं bbs जो करेंगे, अब bbs स्टार्ट करेंगे। तो अभी हम लोग करने जा रहे हैं pile cap ka bbs, pile cap ka bbs। तो pile cap के bbs में हम लोग क्या निकालेंगे, सबसे पहले एक नंबर निकालेंगे हम लोग बाइंडर्स, बाइंडर्स का bbs करेंगे along shorter Span, जो कि रेड कलर का है, तो मैं रेड से मार्क कर लेता हूं। फिर सेकेंड हम लोग bbs करेंगे binders BBS along longer Span, जो कि ग्रीन कलर का है, तो मैं ग्रीन से यहाँ पे मार्क कर लेता हूँ। और थर्ड हम लोग निकालेंगे, वो निकालेंगे हम लोग यहाँ पे देखेंगे top main bar, top main bar, ठीक है। Top main bar black colour से मैंने यहाँ पे शो किया है तो वो ब्लैक कर दिया। फोर्थ बॉटम मेन बार जो कि मैंने पिंक से शो किया है तो पिंक से शो कर देता हूँ। फिफ्थ जो हम लोग निकालेंगे वो निकालेंगे Top Distribution Bars, जो कि यहाँ पे आप देखेंगे इस जगह पे तो वो हमने यहाँ पे Top Distribution Bar हमारा किस कलर का है, ब्लू कलर, तो मैं ब्लू कलर से लिखना चाहूँगा। तो यहाँ पे फिफ्थ Top Distribution Bar और सिक्स्थ जो है हमारा पिंक कलर से फिर से मैं bottom distribution bar, bottom distribution bar. तो ये छह बार का हमें bbs करना है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे binders BBS along shorter span. देखिए pile cap ka bbs करने के लिए हमेशा याद रखिएगा कि बाइंडर का bbs करना होगा, चारों तरफ से जो बाइंड, बाइंडिंग बार्स देते हैं, कवरिंग बार्स देते हैं, binder BBS along shorter span जो इस फेस पे है, फेस भी मैं आपको थोड़ा सा कलर करके दिखा दूं ताकि आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। जो इस फेस पे सिर्फ है, इस फेस पे, वॉल के फेस पे लगा हुआ है ये, ये ठीक है, इधर भी लगा है और इधर भी लगा है, तो इधर का निकल जाएगा, तो इंटू टू करेंगे तो इधर का निकल जाएगा। और फिर आप देखोगे इस side binder BBS along longer span जो कि इस फेस पे लगा है, इस वॉल पे लगा है, ग्रीन वन इधर भी लगा हुआ है, ठीक है, दीवार पे। और जो बीच में थ्रू आउट द गया है वो तो top main bar, top distribution bar, bottom main bar, bottom distribution bar तो निकालेंगे ही निकालेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। तो bbs के लिए सबसे पहले bbs, अगर बाइंडर आप किसी भी चीज़ का bbs करने बैठते हैं तो हमारे स्टेप्स क्या होता है, bbs करने का स्टेप्स क्या होता है, पहले Cutting Length निकालते हैं। तो Cutting Length निकालेंगे तो ये वाला जो हमारा फेस है, हमारा जो बार लग रहा है बाइंडर्स का, इस वाले फेस में जो हमारा बार लग रहा है इस वाले फेस में, तो देखो 1800, तो 1800 हमारा bbs निकालने के लिए सबसे पहले Cutting Length निकालना होता है। तो 1800 माइनस, अब जो कवर है आप इधर एक साइड कवर छोड़ोगे, एक साइड इधर कवर छोड़ोगे, तो 75 माइनस 75, ठीक है। और हमारे ड्राइंग में अभी मैं आपको लास्ट में भी दिखाऊंगा कि ये वाला जो पोर्शन है, इस वाले बार का जो ये लेंथ है, ये वाला जो बार का जो लेंथ है, ये दिया हुआ है 600, 600 लेना है आपको, ये डायरेक्ट दिया हुआ है 600 आपको इधर का एल लेना है और इधर का एल आपको 600 लेना है। तो 1800 माइनस 75, 75 कवर किया, मतलब कंक्रीट कवर आपका लगता है वो आपका क्लियर कवर आपका माइनस होगा 75 75, ये भी दिया हुआ है कितना कंक्रीट कवर छोड़ना है, तो 75 75 और फिर आपका प्लस 600 प्लस 600 और माइनस बैंड कभी भी होता है ना, आप एक चीज़ और मैं बता दूं यहाँ पे, जब भी सरिया बैंड होता है ऐसे 90 डिग्री पे, तो 90 डिग्री पे जो बैंड होगा उसको हम लोग टू डी बैंड डिडक्शन करते हैं इधर टू डी, तो माइनस यहाँ पे two D minus two D, ये आपको करना होगा। और जो डाया दिया हुआ ट्वेंटी एम एम का, तो इसको अगर आप सॉल्व करते हैं eighteen hundred minus one fifty plus twelve hundred और माइनस फोर इंटू डाया दिया हुआ है ट्वेंटी एम एम, तो इसको अगर आप सॉल्व करते हैं तो इसका Cutting Length जो आएगा वो आएगा two seven seven zero M M, मतलब two point seven seven metre. Number, अब नंबर निकालेंगे। नंबर कैसे निकलता है, अब देखो अपोजिट लेंथ, अब इसका ये बार जो लगा है ऐसे ऐसे बार लग रहा है, तो इसका अपोजिट लेंथ कौन सा होगा, यही होगा इसका अपोजिट लेंथ। तो अपोजिट लेंथ दिया हुआ है पंद्रह सौ, तो अपोजिट लेंथ फिफ्टीन हंड्रेड माइनस दोनों साइड ऊपर से टॉप कवर, ऊपर से टॉप कवर, नीचे से टॉप कवर, तो यानी कि seventy five minus seventy five और डिवाइड बाई स्पेसिंग हमें करना होता है, डिवाइड बाई स्पेसिंग, तो स्पेसिंग क्या है वन फिफ्टी, तो वन फिफ्टी और प्लस वन, ठीक है। बेसिक में बेबी, बेसिक bbs में मैं बताऊंगा प्लस वन क्या होता है, फॉर्मूला कैसे निकल के आता है, अपोजिट लेंथ माइनस कवर, दोनों साइड कवर, ऊपर से कवर नीचे से cover, divide by spacing plus one. तो इसको अगर आप करते हैं नंबर आपका आ जाएगा टेन। और यूनिट वेट, यूनिट वेट अब निकालेंगे, नेक्स्ट थर्ड स्टेप होता है यूनिट वेट निकालना। तो यूनिट वेट मतलब D square upon one sixty two, तो इसको डी स्क्वायर करोगे, डाया है बीस का, तो बीस इंटू बीस डिवाइड बाई वन सिक्सटी टू करोगे तो ये आएगा two point four six K G per metre. अब इसका Cutting Length अगर निकालते हैं तो Cutting Length मतलब क्या, सॉरी यूनिट वेट अब निकाल, टोटल वेट निकालेंगे, तो टोटल वेट कैसे निकलेगा, Cutting Length क्या आया है two point seven seven into number आया है दस और यूनिट वेट आया है टू पॉइंट फोर सिक्स। तो इसको अगर आप मल्टीप्लाई करते हो तो ये आएगा sixty eight point one, sixty eight point one four K G. अब दोनों साइड है, इस साइड भी है उस साइड भी है, ठीक है। तो ये आप इंटू टू कर सकते हैं, आप इंटू टू, या आप बोल सकते हैं टू पॉइंट सेवन सेवन मीटर का बार जो लगेगा, दस इधर लगेगा और दस उस साइड लगेगा, तो ये टोटल आपका bbs आ जाएगा, binder BBS along shorter span, ठीक है। अब हम लोग जो करेंगे वो अब bbs करेंगे, binder BBS along, binder BBS along longer span जो कि ग्रीन वाला है। तो ये हम लोग जल्दी से देखते हैं इसका। तो अब इसका लेंथ निकालना है किस वाले बार का, इस वाले बार का, यहाँ से यहाँ वाले का, ठीक है। तो ये 4400 Cutting Length निकालते हैं, फर्स्ट Cutting Length. तो Cutting Length किसे लेंगे, 4400 माइनस, अब इधर से एक कवर, एक कवर इधर से माइनस करोगे इस साइड से, और दूसरा उस साइड से कवर माइनस करोगे, 75 माइनस 75। और अब देखो ये बार जो है, जो ज़्यादा डाया का है रेड वन, उसके अंदर जाके लग रहा है, उसको तो तोड़ते हुए बाहर नहीं निकलेगा उसको, तो उसी के अंदर लग जा रहा है, तो इसलिए इसका भी डाया और उधर से दोनों तरफ से डाया। तो रेड वाले बार मतलब जो बाइंडर shorter Span में जो लगा वो 20 एम एम का इधर और 20 एम एम का इधर, तो माइनस ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी ये इसलिए किए हैं क्योंकि आप यहाँ पे अगर देखोगे ध्यान से तो ये जो है, ये वाला बार जो है आके यहीं पे रुक जा रहा है, इसके अंदर जा रहा है, तो इसलिए इसका डाया यहाँ से और इधर से इसका डाया, तो ये 20 20 मैंने एक तरफ का डाया, एक तरफ का उधर से डाया किया है। और minus four D minus bend deduction four D two D two D. तो अब इसका जो डाया है 16 एम एम है, तो इसको अगर आप सॉल्व करोगे 4400 minus one fifty minus forty minus four into sixteen, तो इसको अगर सॉल्व करते हैं हम लोग तो ये आएगा आपका नियर अराउंड, ये आपका आ जा रहा है 5.34 मीटर, ठीक है। एम एम आ रहा है 5346 एम एम, मीटर में चेंज किया 5.34 मीटर। नंबर्स निकालेंगे तो नंबर्स अब अपोजिट लेंथ, अब ये लॉन्गर Span है तो इसका अपोजिट लेंथ क्या होगा, 1800 माइनस सेवेंटी फाइव माइनस सेवेंटी फाइव दोनों साइड से कवर। देखो नंबर कैसे निकालते हैं, नंबर निकालने का आप सब सोचो, देखिए ये हमारा 4400 के अलोंग लग रहा है आपका बाइंडर, ये बाइंडर, तो इसका नंबर्स कैसे, इसका अपोजिट लेंथ ये होगा, तो आपका कैसे यहाँ पे नेक्स्ट निकालते हैं नंबर, नेक्स्ट निकालते हैं नंबर, यहाँ पे नंबर कैसे होगा, तो अब बाइंडर का आपका जो यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे जो बाइंडर्स लग रहे हैं ग्रीन वन, तो इसका अपोजिट लेंथ इसी यही यही पोर्शन पे अपोजिट लेंथ आ रहा है, यही पोर्शन है अपोजिट लेंथ के लिए, ये पोर्शन है अपोजिट लेंथ के लिए, तो ये कितना है, ये आपका बाहर ऐसे लगा तो इसका अपोजिट लेंथ यही होगा ना, तो ये 1500 है, तो पंद्रह सौ, पंद्रह सौ minus top cover 75 minus 75 divide by spacing है 150, स्पेसिंग सेम ही है प्लस वन, तो इसका भी नंबर 10 आ रहा है। अब निकालेंगे थर्ड यूनिट वेट, तो यूनिट वेट आपका जो है 16 एम एम का है, तो 16 इंटू सोलह डिवाइड बाई sixteen into sixteen divide by one sixty करोगे तो ये आएगा one point five eight K G per metre. और फोर्थ, अब टोटल वेट निकालना है, तो टोटल वेट कैसे निकलेगा, बाइंडर्स अलोंग लॉन्गर स्पैन का cutting length 5.34 into numbers into unit weight, तो ये आ जाएगा आपका टोटल वेट 84.37 केजी। तो ये आपका टोटल वेट आ गया। अब दोनों साइड है, इधर भी है और उस साइड भी है, तो इंटू टू कर देंगे। या आप बोल सकते हो 5.34 मीटर का 10 बार इधर लग रहा है, 10 बार उस फेस पे लगेगा ग्रीन वन। तो ये बाइंडर का bbs हमने किया। अब नेक्स्ट हम लोग करेंगे थर्ड, हमारा थर्ड टॉप मेन बार का bbs, जो कि ब्लैक कलर से मैंने यहाँ पे शो किया है, इस जगह पे शो किया है। मैं कौन सा करने जा रहा हूँ, ये वाला करने जा रहा हूँ। इसका कटिंग लेंथ कैसे निकलेगा, कटिंग लेंथ तो ये shorter Span यानी कि ये 1800 है आपका, ये वाला जो पोर्शन है ये 1800 है, ठीक है। तो 1800 माइनस दोनों साइड से कवर 75 75 और माइनस, अब देखो दोनों बाइंडर का डाया, रेड वन और ग्रीन वन, इधर रेड वन और ग्रीन वन का डाया, क्योंकि अब देखो ब्लैक वन इसके उधर नहीं जाएगा, ब्लैक बार जो टॉप मेन बार है इधर नहीं जा रहा है, तो 20 रेड वन मतलब इधर का रेड, रेड बाइंडर जो है उसका 20 डाया है और ग्रीन जो है वो 16 है। फिर दूसरे साइड भी बी, दूसरे साइड भी 20 और 16, क्योंकि ये जो आप देख रहे हो यहाँ पे, आप देखो ये, ये रेड और ये ग्रीन, इधर से ये रेड और ग्रीन, तब यहाँ से यहाँ का कटिंग लेंथ आ रहा है। और जो एल गया है नीचे के तरफ, जो नीचे की तरफ एल गया है वो दिया हुआ है हजार प्लस हजार, शेप ऑफ द बार में दिया हुआ है, मतलब जो ये है तो ये आपका दिया है थाउजेंड थाउजेंड, ठीक है, और minus four D, four D क्यों, two D two D deduction. तो इसको आप करते हो जो कि ये बीस एम एम का है, इसको कटिंग लेंथ आप निकालते हो तो ये आएगा 3.49 मीटर। और नंबर निकालते हैं तो नंबर निकालने के लिए अब ये तो हमारा shortest Span में अपोजिट लेंथ जो है ये हो जाएगा अपोजिट लेंथ 4400, तो 4400 माइनस 75 माइनस 75 कवर, और साथ में इधर का दो डाया और इधर का दो डाया बाइंडर का, तो 20 16 माइनस 20 माइनस 16 डिवाइड बाई स्पेसिंग जो है वो 150 दिया हुआ है शेड्यूल में, ठीक है, प्लस वन।
प्लस वन करेंगे तो ये आ जाएगा आपका 29 बार्स। और यूनिट वेट अगर निकालते हैं, यूनिट वेट, तो अब 20 एम एम का है तो डायरेक्ट आप 2.46 केजी पर मीटर लिख सकते हैं, D square upon 162। Total weight अगर करते हैं तो ये आ जाएगा 3.49 इंटू 29 इंटू 2.46, तो ये आ जाएगा 249 केजी। ये आपका टॉप मेन बार का निकला। अब हम लोग निकालेंगे बॉटम मेन बार का bbs. अब बॉटम मेन बार का bbs कैसे निकलेगा? बॉटम मेन बार का bbs निकालते हैं। टॉप मेन बार का bbs हो गया जो कि throughout the pile cap में जाएगा। अब हम लोग निकालेंगे पिंक बार जो कि ऐसे इस शेप में है, जो कि यहाँ पे लिख सकते हैं बॉटम मेन बार। तो बॉटम मेन बार का Cutting Length हम लोग निकालेंगे, फर्स्ट Cutting Length. तो Cutting Length कैसे निकलेगा? अब आप देखो यहाँ से, ये मेरे हाईलाइटर पे देखो, ये बार यहाँ से यहीं पे आके रुक जा रहा है। तो इसमें जो डाया होगा, ये कवर कवर तो माइनस करेंगे ही, पचहत्तर पचहत्तर प्लस ये दो बाइंडर का डाया, दो बाइंडर का डाया और प्लस ऊपर से जो बार आ रहा है उसका भी डाया माइनस करना होगा। तो देखिए कैसे निकालेंगे, 1800, क्योंकि यहाँ से ये तो पूरा 1800 ही है, minus seventy five minus seventy five minus बीस माइनस सोलह, इधर का डाया, ये रेड वन और ग्रीन वन, और फिर इधर भी माइनस बीस माइनस सोलह दोनों दूसरे तरफ, और ऊपर से टॉप मेन बार डाया का, ये जो टॉप मेन बार का डाया है जो कि 20 है, एक साइड इधर से, एक साइड इधर से और एक साइड इधर से, तो माइनस बीस माइनस बीस प्लस हज़ार, एल गया है हज़ार प्लस हज़ार minus two D minus two D. इसको करते हैं, ये भी आपका 20 एम एम का है। ये Cutting Length अगर निकालते हैं हम लोग बॉटम मेन बार का, तो 3.45 मीटर हमारा आ रहा है। और नेक्स्ट सेकेंड हम लोग नंबर्स निकालेंगे, तो नंबर निकालने के लिए अपोजिट लेंथ आपका फिर वैसा ही 4400 माइनस सेवेंटी फाइव माइनस सेवेंटी फाइव और बाइंडर का डाया 20 16 20 और 16, ठीक है, डिवाइड बाय स्पेसिंग, स्पेसिंग आपका 150 है। तो ये सारा चीज करने के बाद ब्रैकेट दे के divide by 150 plus one, तो ये आ जाएगा आपका टोटल, ये भी सेम 29 बार्स आ रहा है, ठीक है। unit weight, unit weight अब जो हम लोग निकालेंगे unit weight, तो इसका unit weight 20 एम एम का है, तो इसका भी unit weight 2.46 KG पर मीटर आएगा। और टोटल वेट जो निकालेंगे, टोटल वेट, टोटल कितना आपका यूज हो रहा है, टोटल सरिया का वेट कितना आएगा बॉटम मेन बार का, तो ये अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं 3.45 इंटू 2.46 इंटू 29, तो ये समथिंग आपका 168 केजी आएगा। ये बॉटम मेन बार का bbs हो गया, हमारा बॉटम मेन बार भी निकल गया, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग करेंगे, ये हमारा लास्ट है, Top Distribution Bar है। Top Distribution Bar जो कि मैंने ब्लू कलर से बनाया है यहाँ पे, 16 एम एम का है, 125 सेंटर टू सेंटर है। तो Cutting Length इसका निकालते हैं, Cutting Length, तो Cutting Length कैसे निकलेगा, तो अब ये 4400 है, ये तो हमारा 4400 है ना, लॉन्गर Span 4400, तो 4400 माइनस 75 माइनस 75 और डाया 20 16 20 16 बाइंडर का डाया में माइनस प्लस 1000 प्लस 1000 माइनस फोर डी, जो कि डी यहाँ पे जो डी लेंगे वो 16 एम एम का लेंगे। Cutting Length निकालते हैं इसका, तो इसका Cutting Length आएगा 6.264 मीटर। और नंबर अगर निकालते हैं नंबर, तो अपोजिट लेंथ इसका अब 1800 हो जाएगा, 1800 माइनस 75 माइनस 75 और माइनस 20 16 20 16। ये बाइंडर का डाया, दो डाया बाइंडर का उधर से, दो डाया बाइंडर का इधर से, दोनों साइड से, लेफ्ट और राइट से, डिवाइड बाई, डिवाइड बाई यहाँ पे 125 कर देंगे, 125 प्लस 1, तो इसका हमारा नंबर आएगा, इसका नंबर आ रहा है टोटल 14। unit weight 16 एम एम का आप सभी लोगों को पता है, 1.58 केजी पर मीटर। और टोटल वेट जो होगा, टोटल वेट आ जाएगा 6.246 इंटू चौदह इंटू वन पॉइंट फाइव एट, तो टोटल वेट आ जाएगा 86.06 केजी। ये आपका Top Distribution Bar भी निकल गया, इसका भी bbs हमने कर लिया। अब करेंगे हम लोग बॉटम डिस्ट्रीब्यूशन बार मतलब जो पिंक कलर का है वो, ये बॉटम, इसका भी 16 एम एम, एक सौ पच्चीस M M centre to centre है। बस इसमें माइनस करना है क्या है, cutting length 4400 minus seventy five minus seventy cover है, और बाइंडर का डाया दोनों साइड से 20 माइनस 16, और माइनस जो ऊपर से आपका ये जो डाया है यहाँ पे, ये डाया एक इधर से और एक डाया इधर से, तब जाके इसका लेंथ यहाँ से यहाँ का लेंथ निकलेगा, ठीक है। तो इसलिए ऊपर का डाया मतलब 16 और 16 टॉप डिस्ट्रीब्यूशन बार का, plus thousand L plus thousand L, जो थाउजेंड थाउजेंड ले रहे हैं ये ड्राइंग में दिया हुआ है एल जो ऊपर की तरफ जा रहा है, माइनस फोर डी, तो यहाँ पे जो डी ले रहे हैं 16, इसका Cutting Length निकालेंगे तो इसका Cutting Length आ रहा है six point two three two metre. Number निकालेंगे तो नंबर 1800 minus seventy five minus seventy five और माइनस ट्वेंटी बाइंडर ग्रीन और रेड बाइंडर जो कि बाइंडर करना है, माइनस डिवाइड बाई स्पेसिंग, तो स्पेसिंग डिवाइड अगर करते हैं 125 तो इसका भी सेम ही आएगा, प्लस इधर प्लस वन, तो इसका भी आपका सेम 14 बार आ रहा है। और यूनिट वेट निकालते हैं 16 एम एम का है तो 1.58 के जी पर मीटर। टोटल वेट अगर निकालते हैं तो ये आपका आ जाएगा टोटल 84.37 के जी। ये मैंने कैलकुलेशंस आपको अप्रोक्स नहीं बता रहा हूँ, मैंने करके रखा है कैलकुलेशन, इसलिए मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ। तो Cutting Length नंबर्स bbs का आपका steps cutting length number unit weight total weight निकालना होता है। तो ये हमारा आपका पूरा bbs drawing एनालिसिस करते हुए मैंने किया है। ये सेशन आपका जरूर थोड़ा सा लंबा है, लेकिन अगर आप शुरू से लास्ट तक देखेंगे इस सेशन को तो आपको समझ में आएगा। इसका एक्सेल सीट पे हम लोग इंपोर्ट करते हैं, एक्सेल सीट पे हमें बनाना है। ये समझाने के लिए मैंने मैनुअली आपको व्हाइट बोर्ड पे बताया है। आशा करता हूँ इंजीनियर्स आपको ये सेशन समझ में आया होगा। ये सेशन जरूर लंबा जरूर है, लेकिन मेरा कोशिश ये था कि ड्राइंग से आपको पूरा टेकअप करते हुए एक लाइव प्रोजेक्ट की ड्राइंग को लेते हुए मैं उसको पूरा ड्राइंग से आपका रीड कैसे करते हैं, बार का शेप कैसे देखते हैं, सेक्शन कैसे देखते हैं और उसका bbs कैसे करते हैं, मैनुअली बताया, स्टेप्स बताया। आशा करता हूँ ये सेशन आपको समझ में आया होगा। सेशन समझ में आया होगा तो ज़रूर लाइक कर दें, और अगर आप हमारे वीडियो सेशंस को पहली बार देख रहे हैं, चैनल पे पहली बार आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, reinforce के चैनल को। हम लोग काफ़ी मोटिवेट होते हैं नेक्स्ट वीडियो लाने के लिए। तो आप सभी civil engineers का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत और धन्यवाद।